जल्दी निगाई रहा हम्रा साथ निगाई निगाई रहा हम्रा साथ निगाई रहा है यह सुरेंदर यादर को चिरहा जो है मोचे संकर दिया उसके बाद पेशा लेकर देगे नातनगर में राजस्व करमचारी के मुंसी के रूप में काम करने वाले सुधीन मंडल को सोंबार की शाम एक महिला ने अंचल कारियाले में गुज़ कर जम कर धुनाई कर दी मामले को लेकर महिला का कहना था कि सुधीन मंडल राजश्व करमचारी का दलाल है और वह इलाके के आवेदकरू से मोटेशन के नाम पर अवैद वशूली करता है महिला ने कहा कि सुधीन ने पैसे लेकर एक परिवार का फरजी बटवारा नामा के आदार पर जमीन का मोटेशन कर दिया जबकि महिला ने सुधीन मंडल पर मोटेशन के नाम पर उससे भी 35,000 रुपे देने की मांग करने का आरोप लगाया है साथ ही कहा कि जब उसने पैसा देने से इनकार कर दिया तो सुधीन मंडल ने अपनी मनमानी कर फरजी तरीके से मोटेशन कर दिया वही इस दवरान नात नगल अंचल कारियाले में करीब एक घंटे तब अफरात तफरी मची रही हम आपको बता दें कि ताती बाजार चंपा नगर की रहने वाली महिला प्रिया गिल ने कहा कि एक पक्च से मोटी रकम लेकर अंचल कारियाले में बैठे दलाल ने मोटेशन कर दिया है नात नगर ताती बाजार चंपा नगर इलाके की रहने वाली महिला प्रिया गिल ने कहा कि एक पक्च से मोटी रकम लेकर अंचल कारियाले में बैठे दलाल ने मोटेशन कर दिया है और ब्रिद्य महिला पिछले आठ वर्सों से अंचल कारियाले का चक्कर काट रही है साथ ही कहा कि सुधीन मंडल ने बृद्ध महिला की जमीन सुरेंदर यादब से एक लाक रुपया लेकर उसके नाम पर रसीद काट दिया और उनके नाम मोटेशन भी कर दिया जब की महिला ने राजश्व करमचारी ओमकार के दलाल को पकड़ कर चमपा नगर इस्तित पिडिता की जमीन पर विले गई इधर पकड़े गए दलाल सुदीन मंडल ने बताया कि वह राजश्व करमचारी ओमकार बावु का इस्ताफ है और उसके उपर जो भी आरोप लग रहे हैं वह सभी बेबुनियाद है सुदीन ने कहा कि वह मोटेशन का काम नहीं करता है वही नातनगर अंचलादिकारी स्मिताज ज्छा ने कहा कि जिस जमीन के वारे में गलक मोटेशन की बात कही जा रही है उस जमीन का मोटेशन एक वर्स पुर्व हुआ है और अगर उन्हें कोई आपती थी तो उन लोगों को पहले ही अपिल में जाना चाहिए था सीयो ने कहा कि अंचल कार्याले में घुसकर एक प्राइवेट कर्मी के साथ मारपीट की सूचना मिली है जो व्यक्ती राजस्म करमचारी के साथ ही रहता है साथ ही कहा कि सरकारी काम में बादा उपन करने और अंचल कार्याले में सरकारी दस्तावेज के साथ छेड़ छाड म सामील लोगों के खिलाब कड़ी कानूनी कारवाई की जाएगी हम रहा है मनसो तेविश तो अपनास बोले हाँ हाँ मनसो जीए